सब ये देख गबरा गए और बीना कुछ सोचे वहां से बाहर निकलने के लिए भागने लगे पर उन्हें नहीं पता था कि वो अब यहां से कभी नहीं बाहर निकल पाएगे वो तीनों बाहर निकलने का रास्ता सोच ही रहे थे कि तभी उन्हें दर्वाजा खुलने के आवाज आई ये उसी रूम का दर्वाजा खुला था जिस रूम में सुपांस गया था वो तिनों डर गए और तबी उसी रूम में से कोई बहार आया वो सुपांज था उसके पूरे शरीर पर कहरे गाव थे जखम एक दम ताजा थे और खून भी निकले जा रहा था उसने मदद के लिए प्रणव को बुलाया प्रणव बीना कुछ सोचे उसके पास गया लेकिन जैसे ही प्रणव वहाँ पर पहुचा प्रणव के शरीर के खड़े खड़े दो टुकडे हो गए दोनों टुकडे जमीन पर गिर गए उस रूम में से एक अजीब सी आवाजे आने लगी किसी लड़की के जो हाथ अपनी उंगलियों पर चलकर उन टुकडों के पास आए और अपने लंबे नाखूनों से प्रणव के शरीर का मास निकालकर अंदल ले जाने लगी अब हेमा और अनीता ही बचे थे अब उन दोनों के पास अपनी मौत का इंतिजार करने के अलावा कोई राष्टा नहीं था अनीता ने गुसा होकर जोर से पूछा कौन हो तुम? हमें क्यूं मार रही हो? कोई जवाब ना आने पर उसने गुसा होकर टेबल पर रखी हुई मूर्थी कमरे की तरफ फैकी और तभी जोरो जोरो से हवाए चलने लगी और डराओनी आवाज आने लगी फिर वो मूर्थी इतने जोरो से वापस उसकी तरफ आई और हेमा की सर पर जा लगी मुर्ती इतनी तेजी से फैकी गई थी कि हेमा के सर के डो टुकड़े हो गए ये देख अनीता के होश उड़ गए अनीता खुद को बचाने के लिए भागने लगी तीनों दोस्त उसके सामने खड़े हो गए अनीता ये समझ चुके थी कि ये तीनों अब उसके दोस्त नहीं रहे उसने दोड़ते हुए एक कमरे में जाकर दर्वाजा अंदर से बंद कर दिया जब उसने रूम में मूड के देखा तो वहाँ पर कई साल पहले कोई काली विद्या की गई हो ऐसा डरावना मनजर था अनीता की नजर वहाँ पर टेबल पर रखी हुई एक किताब पर पड़ी उस पे काफी दूल चम चुकी थी उसने किताब उठाई और किताब को साफ करके पढ़ना चालू किया अगर आपको हमारी ये विडियो पसंद आई है तो लाइक करे और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना न भूले